हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G sixty Android mobile phone में आप जो है Hotspot का password जो है चेंज कैसे कर सकते हैं और ये Hotspot का password चेंज करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है नेटवर्क एंड इंटरनेट का ये ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। इसे सेलेक्ट कर लेना है आपको। इसके बाद आपको नेक्स्ट पेज में Hotspot एंड थेटरिंग का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सेलेक्ट करना है। अब इसके नेक्स्ट पेज में आपको वाईफाई Hotspot का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट पेज में ये आपको hotspot password का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर एक छोटा सा पेज ओपन होता है hotspot password का। यहाँ पर आपका जो भी पहले से पासवर्ड डला हुआ है उसे आपको कट कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक नया पासवर्ड आपको सेट कर लेना है, ठीक है। पासवर्ड आपका कम से कम एट डिजिट का होना चाहिए, यानी आठ अंकों का। आप जो है एट डिजिट से ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अल्फ़ाबेट के लेटर्स और काउंटिंग को भी आप जो है मिक्सअप करके पासवर्ड को सेट कर सकते हैं, ठीक है। मैं रैंडमली यहाँ पर जो है वन से लेकर एट तक की काउंटिंग यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से। अब मैं इसे ओके कर देता हूँ, ओके के बटन पे। तो यहाँ पर हम जो है अपना ये ऑप्शन फिर से सिलेक्ट कर लेते हैं, देखते हैं हमारा पासवर्ड चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है। तो देखिए मैंने वन से लेकर एट तक की काउंटिंग डाली थी, वही शो हो रही है, तो यानी कि हमारा Hotspot का password चेंज हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से आप भी कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि कैसे आप जो है इस hotspot password setting को अपने मोबाइल फ़ोन में शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको जो है सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सेटिंग सर्च सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन मिलेगा, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है hotspot password. Hotspot password type करना है तो आपको नीचे की साइड ये Hotspot password का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। जब ये ऑप्शन शो हो जाएगा तो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके दिखाएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस hotspot password setting को ढूंढने का।